लो फ्रेंड्स, Welcome back to my YouTube channel तो कैसे हैं आप लोग I hope आप सबी अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज मैं आप सब के सामने लेकर आया हूँ WhatsApp की कमाल के सेटेंग जो कि friends आप लोग WhatsApp यूज करते होंगे, आप लोग WhatsApp यूजर है तो friends आप लोग को ये setting जानना बहुत ही जरूरी है जैसे कि मान लिजी आप लोग का कोई भी friends आपको message करता हो और आपकी कोई भी girlfriend आपको message करती हो तो वो message आपको फिर delete कर देती है कुछ ऐसा वैसा message उससे गलती से delete हो जाता है तो आप चाहते हैं कि उस message को आप दोवारा read कर सके तो वो कैसे read करेंगे friends तो मैं इस वीडियो में वही बताऊंगा पूरा आपको step by step आप वीडियो को पूरा देखे, skip ना करें तो friends चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते हैं तो वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा काम करना होगा आपको जो की मेरे चैनल पे जाना होगा और चैनल को subscribe कर ले साथ ही आप लोग बेल वाले all बटन को क्लिक कर ले मैं जो भी वीडियो डालो उसकी notification आपको मिलती रहे तो friends चैनल को like करना ना भूले कुछ अच्छा सा comment करना होना भूले तो चले friends वीडियो पे हम लोग आगे बढ़ते हैं friends वीडियो पे आगे हम लोग आने से पहले एक छोटा सा काम करना होगा आप लोग को जो की वो play store पे जाना होगा friends हम लोग अगर चाहते हैं कि किसी का भी whatsapp read करना मतलब कोई भी आपको message करे और delete करे तो आप चाहते हैं कि उसे हम read करे और किसी का आपको story अगर अच्छा लगे आप चाहते उसका whatsapp story या status save करे तो वो कैसे करेंगे friends तो मैं बताऊंगा पूरा step by step आप वीडियो को skip ना करे पूरा देखे तो उसके लिए आपको लोग हम लोग को simply क्या करना होगा play store पे जाना होगा तो हम लोग को play store पे जाते ही friends यहाँ पे search करना होगा यहाँ पे w a m r w a m r search करेंगे यहाँ पे खुछ इस type का interface यह आ जागा इस type का WhatsApp का यह third party application आप लोग को download करना पड़ेगा तो यह मैंने पहले download कर लिए आप लोग को download करना है और open करना है तो friends simply हम लोग क्या करेंगे इसको open करेंगे और open करते ही जैसे कि देख लिजे मैं अभी live आपको दिखा रहा हूँ यहां पे WhatsApp का मैं यह मेरा दूसरा phone का WhatsApp है और इसमें यह मैं इसमें WhatsApp कर रहा हूँ message तो message मैं कुछ भी जैसे यह कर दिया यहां पे यह मैंने कुछ भी message यहां पे कर दिया और यहाँ पे हम लोग ने message कर दिया और इसमें देख लिजिए message आ गया तो इसमें हम लोग को क्या करना है long press करके यहाँ पे और हम लोग delete everyone कर दिजिए और मैं यहाँ पे देख रहा हूँ यहाँ अरिजिनल whatsapp पे तो यहाँ पे friends यहाँ show नहीं हो रहा इस पे यहाँ पे show नहीं होगा message यहाँ पे देख लिजे, delete message दिखा रहा है, तो आप लोग चाते हैं कि उस message को हम कैसे परें, तो वो message को हमको पढ़ना होगा, तो जो मैंने app download किया था, उसी पे आप लोग को जाना होगा, और यहाँ पे जाते ही friends यहाँ पे दिख लिजे, य आप में उसका message पर सकते हैं, तो है ना friends कमाल का setting, तो friends दूसरा setting क्या है, तो दूसरा setting यही इसी app में है, जो कि friends यहाँ side में यह देख लिजे, download का option है, हम लोग को simply क्या करना है, किसी का भी WhatsApp या WhatsApp का status या story अगर आपको अच्छा लगे और आप उसे like करते हैं, story को अच्छा अबी पर click करना है, और यहाँ पर लिखा वा रहा रहता है, यहाँ पर download का option नीचे है, तो आप लोग simply यहाँ पर करेंगे और आपके gallery में friends save हो जागा, तो आपके gallery में save हो जागा और आप उसे use कर सकते हैं, कहीं भी लगा सकते हैं, story अच्छा लगे तो लगा सकते हैं, तो